Hello students, welcome in Nav Bharti family. I am your chemistry teacher Priya Sharma. हम लोग आज चैप्टर सेकंड पढ़ने वाले हैं जो कि क्लास इलेवेंथ का चैप्टर है atomic structure. इससे पहले का जो चैप्टर फर्स्ट है some basic concept of chemistry, वो मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, आप वो जाकर लेक्चर देख सकते हैं। जो ये चैप्टर है atomic structure, ये iit, neet और साथ में एनडीए के हिसाब से बहुत ही बेसिकली इम्पोर्टेंट चैप्टर है, तो आपको इसको अच्छी तरीके से समझना है। तो देखिए, एटम को समझने से पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि मैटर क्या होता है, है ना। मैटर क्या होता है, सबसे पहले आप ये चीज देख लीजिए, ये है स्ट्रक्चर ऑफ एन एटम। देखिए, स्ट्रक्चर ऑफ एन एटम कुछ इस तरीके से दिखता है एटम का स्ट्रक्चर। अब हम समझेंगे कि मैटर क्या होता है। देखिए, matter is anything that has mass and takes up space. वो जितनी भी चीजें जिनका मास होता है और जो ऑक्यूपाई करती है स्पेस, उनको हम बोलते हैं मैटर। सपोज टू बी, अगर एक डॉग है वो फ्लोर के ऊपर बैठा हुआ है, ठीक है, तो डॉग जो है उस फ्लोर की जगह को घेर रहा है, है ना, और साथ में जो डॉग है उसका खुद की बॉडी है, मतलब उसका मास भी है और उसने एक जगह भी घेर रखी है, तो वो डॉग क्या हुआ, मैटर। उसी तरीके से आप, हम सभी जो हैं वो मैटर होते हैं। वो जो भी चीज जिसका मास हो और जो ऑक्यूपाई करे स्पेस को, यानी उस जगह को घेरे, उसे हम बोलेंगे मैटर। अब सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो मैटर है वो किससे बना हुआ होता है। जो मैटर है वो एटम्स से मिलकर बना हुआ होता है, एटम्स से, है ना। तो इसलिए एटम को पढ़ने से पहले मैटर के बारे में जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं एटम की डेफिनेशन। बेसिकली एटम है क्या, किसने एटम के बारे में सबसे पहले बताया। देखिए, अगर बात करें कि एटम को किसने सबसे पहले बताया, तो हमारे इंडियन फिलोसफर थे महर्षि कन्नड़ जी। उन्होंने जो है सबसे पहले अणु और परमाणु के बारे में बताया। उन्होंने ये भी बताया कि जो परमाणु है उसको हम फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते, फर्दर उसको तोड़ नहीं सकते। लेकिन उस टाइम पे कुछ रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस होता नहीं था, तो उनकी जो थ्योरी है वो रजिस्टर हुई नहीं थी। लेकिन जो डेल्टन था, बेसिकली डेल्टन एटॉमिक थ्योरी जो हम पढ़ते हैं, डेल्टन ने यही थ्योरी दोबारा हमें बताई, लेकिन उसने ये थ्योरी अपनी रजिस्टर करवा ली थी, इसलिए हम जो है बुक्स में यही थ्योरी पढ़ते हैं डेल्टन के नाम से। तो डेल्टन ने क्या कहा था कि an atom is considered an atom is considered as the smallest indivisible particles of matter which can participate in a chemical reaction. मतलब कि जो एटम है वो सबसे स्मॉलेस्ट इंडिविजिबल पार्टिकल है मैटर का, जिसे कि फर्दर जो है हम डिवाइड कर ही नहीं सकते। बात समझ में आई आपको?
अब देखिए बेसिकली जो डेल्टन था ना, उसने ये मतलब रिजल्ट दे दिया था कि जो एटम होता है उसकी शेप होती है स्फेरिकल, यानी गोल होती है उसकी शेप। अब डेल्टन ने ऐसा क्यों कहा था, कोई ठोस उसका कारण नहीं था, बस मेन पॉइंट उसका ये था कि बेसिकली जो नेचुरल अक्यूरिंग चीजें होती हैं लाइक अर्थ है ना, बारिश की बूंदें, ये सब लगभग गोल होती हैं, क्योंकि जो गोल चीज होती है उसमें फ्रिक्शन बहुत कम होता है, यानी जो घर्षण होता है वो बहुत ही कम होता है। आप ये चीज फिजिक्स में पढ़ते हो, तो इसलिए जो है उसने ये दिमाग लगाया डेल्टन ने कि बेसिकली जो चीजें हैं नेचुरल अक्यूरिंग वो सारी की सारी गोल है, है ना। तो उसने मान लिया कि जो एटम होगा ना वो भी क्या होगा, गोल होगा, लेकिन इसके पीछे कोई उसने ठोस कारण नहीं बताया। तो ये सब डेल्टन ने बताया, लेकिन हमें डेल्टन की जो एटॉमिक थ्योरी है वो बहुत ही डिटेल में पढ़नी है। हमें ये पढ़ना है कि डेल्टन ने कौन से कौन से पोस्टुलेट्स दिए थे। तो चलिए अब हम पढ़ेंगे डेल्टन एटॉमिक थ्योरी। देखिए सबसे जो फर्स्ट पोस्टुलेट इसने दिया था वो दिया था atom is considered as hard, dense and smallest indivisible particle of matter. मतलब कि जो एटम है बेसिकली वो बहुत ही हार्ड है, ठीक है, बहुत ही डेंस है और स्मॉलेस्ट इंडिविजिबल पार्टिकल है मैटर, मैटर का बेसिकली, क्योंकि जो एटम होता है वो बहुत ही सख्त होता है, उसके अकॉर्डिंग डेल्टन के अकॉर्डिंग ये चीज थी। दूसरा वो बहुत ही डेंस होता है ना, उसकी डेंसिटी बहुत ज्यादा होती है। दूसरा जो स्मॉलेस्ट इंडिविजुअल पार्टिकल है, एटम को हम फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते हैं, ये किसने बताया था, डेल्टन ने। दूसरा इसने क्या पॉइंट हाईलाइट किया था कि each element consist of a unique kind of atoms and have identical mass. मतलब जितने भी एलिमेंट्स हैं, सपोज टू बी यहाँ पर नाइट्रोजन है, तो नाइट्रोजन एलिमेंट जो है अगर उसके अंदर नाइट्रोजन एटम होंगे ना, तो कहने का मतलब है ये जो नाइट्रोजन एटम है ना इनके सेम मास होगा। ऐसा नहीं है कि जो इसके अंदर एटम्स होंगे उसके अलग-अलग मास होंगे, नहीं, इन सबका आइडेंटिकल मास होगा। सपोज टू बी मैं यहाँ पर ऑक्सीजन एलिमेंट ले लूँ, तो ऑक्सीजन जो एलिमेंट है उसके ऑक्सीजन एटम्स होंगे और ये सारे एटम्स जो होंगे ना वो एक जैसे होंगे और इनका मास भी क्या होगा, एकदम सेम होगा। यहाँ पर और भी एग्जाम्पल है, देखिए आप, कार्बन है, ठीक है, हाइड्रोजन है, तो बेसिकली इन सबका मास फिक्स है। जैसे नाइट्रोजन का मास नंबर 14 है, ऑक्सीजन का 16 है, है ना, कार्बन का 12 है, हाइड्रोजन का 1 है। तो इनके जो एटम्स होंगे ना उनका भी यही होगा मास नंबर, ऐसा नहीं है कि अलग-अलग कोई मास नंबर होगा। तो यही जो है ये पोस्टुलेट, सेकंड वाला पोस्टुलेट आपको बताता है। तो चलिए अब देखते हैं थर्ड पोस्टुलेट क्या है। According to the third postulate कि atom of different elements have different properties, मतलब जितने भी एलिमेंट्स हैं ना उनकी प्रॉपर्टीज भी डिफरेंट होगी। सपोज टू बी कार्बन जो है वो सॉलिड है, है ना, और हाइड्रोजन जो है ये गैस है।
तो कार्बन जो सॉलिड है वो एक अलग एलिमेंट है, कार्बन का मास नंबर भी क्या है, ट्वेल्व ए एम यू। उसी तरीके से जो हाइड्रोजन है ना वो भी एक गैस है और हाइड्रोजन का मास नंबर क्या है, वन ए एम यू। तो कहने का मतलब है इन दोनों की प्रॉपर्टी कितनी अलग हुई, क्योंकि कार्बन सॉलिड है और हाइड्रोजन गैस है, है ना। तो इस तरीके से जो डिफरेंट टाइप ऑफ एलिमेंट्स होते हैं उनकी प्रॉपर्टीज भी डिफरेंट होती हैं। तो ये चीजें आपको बिल्कुल ध्यान में रखनी है। तो चलिए अब चलते हैं उसने फोर्थ पॉस्टुलेट क्या बताया। देखिए फोर्थ पॉस्टुलेट उसने क्या बताया हमें कि all the atoms of a given element having same atomic mass have identical properties. मतलब कि जितने भी एटम्स हैं किसी भी एलिमेंट के, है ना, उनका सेम एटॉमिक मास होगा और सेम उनकी प्रॉपर्टी होगी। फॉर एग्जाम्पल आपके पास यहाँ पर देखो, आप स्क्रीन में देख सकते हो, आपके पास यहाँ पर चार टाइप की बॉल्स पड़ी हैं, आप इनको एटम्स मान लो। मैं व्हाइट वाली को बोल देती हूँ ऑक्सीजन, रेड वाली को बोल देती हूँ एक बार नाइट्रोजन, ग्रीन वाली को बोल देती हूँ कार्बन और ब्लू वाले को बोल देती हूँ हाइड्रोजन। ठीक है, ये मैंने रैंडमली ही कंसिडर किया है, है ना, कोई स्पेसिफिक नहीं है। तो अब आप देखो कि ऑक्सीजन के जितने भी ये व्हाइट एटम्स है ना, ये सारे सेम हैं, आइडेंटिकल हैं, इनकी प्रॉपर्टीज भी सेम होंगी और इनका एटॉमिक मास भी सेम होगा, that is 16, जैसे कि हम सबको पता है। ऐसे ही नाइट्रोजन के जितने भी ये रेड वाले एटम्स है ना, बेसिकली जिसको हमने कंसिडर किया है नाइट्रोजन, तो ये जो नाइट्रोजन के बेसिकली एटम्स हैं उन सबका मास भी सेम होगा, यानी 14, ठीक है, और इनकी प्रॉपर्टीज भी सेम होंगी। उसी तरीके से कार्बन के जो एटम्स हैं उनकी एटॉमिक मास सेम होगा, that is 12, और इनकी प्रॉपर्टीज भी सेम होगी। और एज, एज वेल एज जो हाइड्रोजन है उसका भी जो एटॉमिक मास है यानी मास नंबर वो 1 होगा, जो कि सबका सेम होगा और साथ में प्रॉपर्टी भी सेम होगी। तो ये तीन चार चीजें जो है वो आपको ध्यान में रखनी है, बिल्कुल भी कहीं पर भी जो है डाउट नहीं लेके आना है मन में, है ना, सारी चीजें आपको ढंग से आनी चाहिए। चलो अब चलते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड पे। फिफ्थ पॉस्टुलेट क्या दिया गया है कि compound of different elements are formed when atom of different elements combine in a fixed ratio of whole number. Means to say, क्या कह रहा है ये पॉस्टुलेट कि जो कंपाउंड है डिफरेंट एलिमेंट का वो बनता है, कब बनता है, जब डिफरेंट एलिमेंट के एटम्स जो हैं वो कंबाइन होते हैं किसी फिक्स्ड रेशियो में। सपोज टू बी आपने घर में खाने वाला नमक देखा है, ठीक है, किससे मिलकर बना होता है, NaCl से, ठीक है, NaCl से। क्या होता है, देखो यहाँ पर आप स्क्रीन पे देख सकते हो, आपके पास डायग्राम भी है, क्लोरीन ले लिया, एक सोडियम ले लिया, ठीक है। तो नमक कैसे बनता है, नमक भी एक कंपाउंड है ना, कैसे बनता है भाई, जो सोडियम एलिमेंट है, क्लोरीन एलिमेंट है, हम इनके एटम को वन रेशियो वन में जो है पिक करते हैं, मतलब फिक्स्ड रेशियो में हम इसको लेते हैं, तो इसलिए इससे क्या बनता है, कंपाउंड बन जाता है। और ये पॉस्टुलेट भी यही कह रहा है। सपोज टू बी यहाँ पर मैंने नमक का एग्जाम लिया, हम यहाँ पर पानी का एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है।
पानी का। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बनता है पानी। हाइड्रोजन के यहाँ पर मैंने दो एटम लिए हैं, ऑक्सीजन का मैंने यहाँ पर एक एटम लिया है। ये एकदम फिक्स है, चाहे आप कहीं का भी पानी ले आओ, ये रेशियो एकदम फिक्स है एच टू ओ, ठीक है। तो ये एक तरीके से कंपाउंड है और इसमें एकदम फिक्स्ड रेशियो से जो है ये मिलकर बना है। तो यही ये पोस्टुलेट कहना चाह रहा है, ठीक है। चलो अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट। नेक्स्ट जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे अच्छा वाला पोस्टुलेट है जो कि अपना इसने दिया था, डाल्टन ने दिया था, ठीक है। क्या कहा था इसने? इसने कहा था जो केमिकल रिएक्शंस होती है ना बेसिकली वो कुछ नहीं है, वो सिर्फ रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ एटम्स हैं। मतलब सिर्फ रीऑर्गेनाइज होता है एटम का, बाकी कुछ नहीं है। अब आप मुझे बताओ, घोड़े का रिप्रोडक्शन करोगे ना तो गधा पैदा थोड़ी ना होगा, है ना। घोड़े का रिप्रोडक्शन होगा तो घोड़ा ही पैदा होगा ना। कहीं पर गधे का रिप्रोडक्शन अगर होता है तो गधा ही पैदा होगा, ऐसा नहीं है कि घोड़े का रिप्रोडक्शन हुआ और गधा पैदा हो गया। तो इसी हिसाब से जो केमिकल रिएक्शंस होती हैं वो सिर्फ रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ एटम है। अगर हम हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रिएक्शन करवा रहे हैं ना तो कहीं से नाइट्रोजन नहीं निकल के आ जाएगा, ठीक है। वो हाइड्रोजन प्रोडक्ट में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ही रहेगा। सपोज टू भी देखो यहाँ पर चार हाइड्रोजन के एटम मैंने लिए हैं, यहाँ पर मैंने दो ऑक्सीजन के एटम लिए हैं, ठीक है। तो ये मिलकर क्या बना रहे हैं, दो वाटर के मॉलिक्यूल बना रहे हैं, है ना। तो आप देखो प्रोडक्ट में उतने ही हाइड्रोजन होंगे जितने कि हमारे रिएक्टेंट में है, ठीक है। ये वाली साइड रिएक्टेंट है ना, तो और ऑक्सीजन भी उतने ही होंगे जितने कि रिएक्टेंट में। जस्ट it is just है ना रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ एटम, ठीक है। तो I hope आपको ये कंसेप्ट भी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। और देखिए ऐसा नहीं है कि डाल्टन ने सारी बातें सही बोली हैं, उसने बहुत सारी चीजें जो है ना गलत भी बोली हैं, तो हम उसकी लिमिटेशन भी अभी पढ़ेंगे। चलिए, limitation of Dalton's atomic theory. Limit, सबसे पहली जो इसने गलत बात बोली ना डाल्टन ने, वो ये बोली कि एटम जो है वो फर्दर डिवाइड नहीं हो सकता, जबकि ऐसा नहीं है। एटम को हम फर्दर डिवाइड कर सकते हैं। Atom is further sub divided. किसमें डिवाइड हुआ? प्रोटॉन में डिवाइड हुआ, न्यूट्रॉन में डिवाइड हुआ और इलेक्ट्रॉन में डिवाइड हुआ, ठीक है। तो जो एटम है बेसिकली उसको हम तीनों चीजों में डिवाइड कर सकते हैं। और ये हमने ऐसे ही नहीं कहा, ये जो है बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हुए हैं उसके थ्रू ही कहा गया है। और आपको इस चैप्टर में ये प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन, इन तीनों की डिस्कवरी भी आपको पढ़नी है, और किन किन ने इसकी डिस्कवरी की थी वो भी हम जानेंगे, ठीक है। तो पहली चीज क्या गलत हो गई डाल्टन की, कि जो एटम है वो फर्दर सब डिवाइडेड होते हैं, किस किस में? प्रोटॉन में, न्यूट्रॉन में और इलेक्ट्रॉन में। तो आई ना बात समझ में? चलो अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्या चीज थी जो कि गलत साबित हुई है। चलो देखो नेक्स्ट है आपका आइसोटॉप। सबसे पहले आप देखो कि आइसोटॉप होता क्या है। आइसोटॉप का मतलब ये होता है कि जिसमें जो एटॉमिक नंबर होता है ना वो तो सेम होते हैं एलिमेंट के, लेकिन जो मास नंबर होता है वो डिफरेंट होते हैं। सपोज टू बी हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन के यहाँ पर तीन जो है आइसोटॉप हैं, ठीक है। पहला आइसोटॉप है प्रोटियम, दूसरा है ड्यूटेरियम, तीसरा है ट्रिटियम। प्रोटियम का जो है बेसिकली, अ, मास नंबर वो है वन, ड्यूटेरियम का जो है वो दो है और ट्रिटियम का जो है वो तीन है। कहने का मतलब है इन तीनों का जो एटॉमिक नंबर है ना वो तो वन है जो कि सेम है, लेकिन मास नंबर डिफरेंट है। तो ऐसे एलिमेंट्स या ऐसे, अ, जो बेसिकली कुछ एलिमेंट्स जिनका एटॉमिक नंबर तो सेम हो बट मास नंबर जो है वो डिफरेंट हो, उनको हम बोलेंगे क्या, आइसोटोप। तो हाइड्रोजन के यहाँ पर तीन आइसोटॉप्स हैं। तो देखिए अब आइसोटोप का जो है वो हो चुका है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट है आइसोबार। तो आइसोबार क्या होता है बेसिकली, जिनका मास नंबर जो है ना वो सेम होगा और एटॉमिक नंबर है वो होगा डिफरेंट। इस बार एटॉमिक नंबर डिफरेंट है लेकिन मास नंबर जो है वो सेम है। आइसोटॉप में क्या था कि एटॉमिक नंबर तो सेम था बट मास नंबर डिफरेंट था, but in the case of isobar there is an same mass number but different atomic number. जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हम ले लें, यहाँ पर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, क्या दिख रहा है आपको स्क्रीन पे, आर्गन, पोटेशियम, कैल्शियम, ठीक है। ये जितनी भी हैं आर्गन, पोटेशियम, कैल्शियम, इनका मास नंबर सेम है, that is forty, ठीक है, लेकिन एटॉमिक नंबर डिफरेंट है। एटीन है आर्गन का, पोटेशियम का नाइनटीन है और कैल्शियम का कितना है, ट्वेंटी है, ठीक है। तो ये आपस में क्या हो गए, आइसोबार्स हैं, है ना। तो समझ में आया आइसोबार क्या होता है। तो I hope आपको आइसोटॉप का भी कंसेप्ट समझ में आया और आइसोबार का भी कंसेप्ट समझ में आया। अब चलते हैं नेक्स्ट में। तो देखिए इस तरीके से how we sub atomic particles discovered. सबसे पहली चीज मैंने आपको पहले बता दी थी कि एटम जो है प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन में जो है सब डिवाइडेड है। तो अब जो है हम इसकी डिस्कवरी पढ़ेंगे आगे। आगे हम लोग क्या पढ़ेंगे, इसकी डिस्कवरी। अब आप देखो इसकी जो डिस्कवरी है वो मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको कवर करवाऊंगी। अब फटाफट हम लोग रिवीजन कर लेते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ा है अभी इस लेक्चर में। हम लोगों ने ये पढ़ा है कि मैटर क्या होता है, ठीक है, वो आपको कंसेप्ट समझ में आ गया है। दूसरा हमने देखा कि एटम क्या होता है, है ना, एटम क्या होता है बेसिकली। फिर हमने देखा कि डेल्टन ने कौन सी कौन सी थ्योरीज दी। फिर हमने देखा कि limitation of Dalton atomic theory क्या थी, ठीक है। तो ये चारों पॉइंट हमने कवर किए हैं, ये बहुत ही बेसिक पॉइंट है और आपको अच्छी तरीके से इसको समझना है। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में क्या कवर करने वाले हैं, the discovery of electron, neutron and proton, ठीक है। और बहुत ही इंटरेस्टिंग चीजें नेक्स्ट लेक्चर में रहने वाली है। कोई भी प्रॉब्लम आए आप लोग कमेंट कर सकते हो। तब तक के लिए thank you so much.